So hello everyone, welcome back, welcome to Eye Caretaker. I am Doctor Deepak Thakur, consultant optometrist. आज की वीडियो में बात करने वाले हैं हमारी आंख का जो नॉर्मल PRESSURE होता है वो कितना होता है। तो पहले हम समझ लेते हैं कि हमारी आंख का जो PRESSURE होता है वो कैसे मेंटेन होता है, क्या चीज़ें हमारी आंख के अंदर होती हैं जिसकी वजह से हमारी आंख के अंदर भी एक PRESSURE मेंटेन रहता है। तो बेसिकली होता क्या है, हमारी आंख होती है, जैसे कि आप देख सकते हो हमारी आंख के अंदर जेल भरा हुआ होता है। ये जेल दो पार्ट में होता है, एक होता है एंटीरियर सेगमेंट, एक होता है पोस्टीरियर सेगमेंट। जो हमारा एंटीरियर सेगमेंट के अंदर जेल होता है उसको हम बोलते हैं एक्वस ह्यूमर। जो हमारा पोस्टीरियर सेगमेंट में जेल भरा होता है इसको हम बोलते हैं विट्रस ह्यूमर। तो इस जेल का हमारी आंख के अंदर प्रोडक्शन होता है और साथ में ड्रेनेज होता है। तो हमारी आंख के अंदर वो बनता है और हमारी कैनाल होती है, स्लैम्स कैनाल जिसको हम बोलते हैं, यहाँ से वो ड्रेन करता है। तो जैसे कई बार क्या होता है हमारी आंख के अंदर इसका या तो प्रोडक्शन बढ़ जाए या फिर ड्रेनेज कम हो जाए, तो उसकी वजह से क्या होता है इस जेल का अंदर जो क्वांटिटी होती है वो बढ़ जाती है। क्योंकि अगर कोई चीज़ ज़्यादा बनेगी या फिर ज़्यादा ड्रेन या फिर कम ड्रेन होगी तो आप ये नॉर्मल सी बात है कि अंदर वॉल्यूम में एक लिमिटेड वॉल्यूम है तो उसके अंदर PRESSURE बढ़ जाएगा, तो हमारी आँख का जो PRESSURE होता है वो बढ़ जाता है। तो हमारी आँख का जो नॉर्मल PRESSURE होता है, जब हमारी आँख के अंदर प्रॉपर एकदम प्रोडक्शन हो रहा है और प्रॉपर ड्रेनेज हो रहा है, तो वो हमारी आंख का PRESSURE नॉर्मल रहता है, मेंटेन रहता है। तो उस वो जो PRESSURE होता है उसकी नॉर्मल लिमिट होती है वो होती है मैक्सिमम 22 तक। से बहुत सारे पेशेंट में 14 भी देखा जाता है, 15 भी, 18 भी, 20 भी। अगर 22 से ज़्यादा होता है, 23, 24 या फिर 30, 35, तो ये हम हाई IOP मानते हैं। IOP का मतलब होता है intraocular pressure. तो अगर किसी पेशेंट की आंख में ब्लॉकेज की वजह से या फिर हायर प्रोडक्शन की वजह से ऐसा होता है तो उन पेशेंट के अंदर हम ग्लूकोमा का शक मानते हैं। ग्लूकोमा का मतलब होता है काला मोतिया। तो उसको कंफर्म करने के लिए हम कुछ और पेशेंट्स के टेस्ट करते हैं, पेशेंट को डायलेट करके एक बार चेक करते हैं, विजुअल फील्ड करते हैं, गोनियोस्कोपी करते हैं जिसमें हम सारे एंगल देखते हैं। उसके बाद हम पता लगाते हैं कि क्या पेशेंट को कहीं काला मोतिया तो नहीं है, तो उसके बाद हम कंफर्म करते हैं। तो पहला साइन होता है आंख के PRESSURE बढ़ने का कि आपकी आंख में काला मोतिया हो सकता है। तो अभी इस वीडियो में मैं बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं जा रहा, अगर आपको डिटेल वीडियो चाहिए तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो, तो मैं और डिटेल वीडियो बना दूंगा काला मोतिया के बारे में, क्योंकि मैंने पहले भी वीडियो डाली हुई है। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, तो मैं डिटेल वीडियो भी डाल दूंगा। Thank you for watching my video, please like and subscribe.